दोस्तों मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे कमेंट करके पूछा कि भाई मैं अपने suspended youtube channel ka ओरिजिनल url kaise निकालूं। जब भी मैं अपना URL निकालना चाहता हूं तो मेरा हैंडल वाला URL निकल जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने suspended youtube channel ka url kaise निकाल सकते हैं सिर्फ वन क्लिक में। तो चलिए दोस्तों टाइम ना हो तो वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। दोस्तों आपको अपना URL निकालने के लिए सबसे पहले आपको अपना जीमेल ओपन कर लेना है और दोस्तों जो चैनल आपका डिलीट हुआ है सबसे पहले आपको उस वाले मेल को ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि दोस्तों मेरा एक चैनल डिलीट हुआ था तो मैं अपना सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, और दोस्तों मैंने इस वाले URL की मदद से अपना चैनल भी वापस मंगवा लिया है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ये वाला चैनल मेरा डिलीट हुआ था और यहाँ पर दोस्तों आपको एकदम नीचे आपको URL मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका URL मिल जाता है। इसे कॉपी करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, दोस्तों अगर आप इसे कॉपी करते हैं तो आपका बहुत बड़ा URL कॉपी हो जाता है। तो चलिए मैं आपको कॉपी करके भी दिखा देता हूँ। अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैंने कॉपी कर ली, अब जैसे मैं अपने नोटबुक में जाकर इसे पेस्ट करूँगा तो ये दोस्तों काफ़ी बड़ा URL हो जाता है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इतना बड़ा URL हो गया है। अब इसमें आपको कहीं पर भी समझ में नहीं आता है कि मुझे कितना रखना चाहिए। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको कितना URL कॉपी करना है। दोस्तों आपको सिर्फ यही कॉपी करना है। यही कॉपी करने के लिए सिंपल दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों आपको चले आना है अपने गैलरी में। यहाँ पर मैं अपना गैलरी ओपन कर लेता हूँ। Then दोस्तों यहाँ पर आपको यही URL ले लेना है। देख सकते हैं दोस्तों ये मेरा स्क्रीनशॉट ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको लेंस वाले पर क्लिक करना है। लेंस वाले पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ पर आपको क्लिक करके कुछ इस तरीके से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको आ जाना है अपने नोटबुक में। यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपको स्पेस दिख रहा है तो आप इसे हटा दीजिए। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो मैंने पूरी तरीके से स्पेस को हटा दिया और देख सकते हैं मेरा URL बन चुका है। अब इसे आप कॉपी करके कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं।